हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे ओप्पो के हॉटस्पॉट के लिमिट सेट सिस्टम के बारे में। तो गाइस मुझे इस टॉपिक पे कमेंट्स आ रहा था। एंड गाइस अगर आप लोग अपने फ़ोन में हॉटस्पॉट ऑन करते हैं और अगर कोई बंदा आप लोग के हॉटस्पॉट से कनेक्ट होता है एंड आप लोग चाहते हैं कि भाई इतना मैं लिमिट सेट करता हूँ यहाँ पे और उतना ही वो यूज़ कर पाए, जैसे कि फॉर एग्जांपल सौ एम बी कर रहा है, दो सौ एम बी कर रहा है, उतनी आप लोग लिमिट सेट करें, उसके तो ऑटोमेटिकली आप लोग के फ़ोन में जो है हॉटस्पॉट यहाँ पे ऑफ हो जाएगा। वो सिस्टम आप लोग किस टाइप से अपने ओप्पो के डिवाइस में करेंगे, सारी इन्फॉर्मेशन आप लोग को इस वीडियो में दी जाएगी। तो कैसे इस वीडियो को पूरा देखें एंड समझे। एंड उससे पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल का आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, साथ ही साथ वीडियो को लाइक शेयर भी कर लीजिएगा। चलिए बात करते हैं टॉपिक की। तो गाइस सबसे पहले मैं आप लोग को अपने फ़ोन की सेटिंग बता दूं यहाँ पे। तो जैसे आप लोग फ़ोन की सेटिंग में आएंगे और यहाँ पे आप लोग को अदर वायरलेस कनेक्शन पे जाएंगे और यहाँ पे आप लोग को हॉटस्पॉट का ऑप्शन मिलेगा। तो गाइस यहाँ पे मैं आप लोग को बेसिकली बताना चाहूँगा कि हमारे ओप्पो के डिवाइस में मेरा जो फ़ोन है ओप्पो का ए थर्टी सेवन है। एंड अगर आप लोग दूसरा भी मॉडल का फ़ोन यूज़ कर रहे होगे ओप्पो का ही, तो मैं आप लोग को बता दूं कि यहाँ पे डिफ़ॉल्ट में कोई भी सेटिंग अवेलेबल नहीं रहती जिससे कि आप लोग को जो है डाटा लिमिट यहाँ पे सेट कर पाएंगे। ओके फ्रेंड, एंड अगर अलग डिवाइसेस की बात करें ओप्पो से अलग डिवाइस जैसे कि शाओमी वगैरह हो गया, तो इन सब डिवाइस में आप लोग को हो सकता है कि इस टाइप की सेटिंग देखने को मिल जाए, बट ओप्पो के डिवाइस में आप लोग को जो है इस टाइप की सेटिंग यहाँ पे देखने को नहीं मिलती। तो मैंने यहाँ पे बहुत कोशिश की इसको इनेबल करने के लिए भी, बट यहाँ पे आप लोग को डिफ़ॉल्ट में कोई भी एप्लीकेशन नहीं मिलती। तो सिंपली आप लोग को इस ट्रिक को करने के लिए एक छोटी सी एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना पड़ेगा जो कि लगभग दो एम बी की एप्लीकेशन है। तो ज़्यादा एम बी की एप्लीकेशन नहीं है दोस्तों, आप लोग इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। इसका लिंक मैं आप लोग को वीडियो की डिस्क्रिप्शन पे प्रोवाइड कर दूंगा। एंड उससे पहले आप लोग यहाँ पे देख लीजिएगा कि किस टाइप से वर्क करता है। जैसे आप लोग एप्लीकेशन ओपन करेंगे यहाँ पे आप लोग का डिवाइस नेम आ जाएगा और यहाँ पे नीचे जो सिक्योरिटी का रहेगा आप लोग इसे ऑफ भी कर सकते हैं या फिर पासवर्ड वगैरह भी डाल सकते हैं। ओके फ्रेंड, और यहाँ पे मैंने कुछ सेटअप कर दिया है, उसके लिए आप लोग को यहाँ पे डाटा ऑन करना है अपने फ़ोन का। उसके बाद बैक करें, उसके बाद जो नीचे यहाँ पे मैंने सेट कर दिया जैसे कि लगभग 200 एम बी। ओके फ्रेंड, 200 यहाँ पे सेलेक्ट कर, उसके बाद मैं सही राइट वाले ऑप्शन में क्लिक करूँगा इस और यहाँ पे हमारे फ़ोन में जो है ऑटोमेटिकली हॉटस्पॉट भी ऑन हो जाएगा। और यहाँ पे देख सकते हैं कि अगर यहाँ पे फ़ोन कनेक्ट होता है तो यहाँ पे 200 एम बी जो लिखा रहेगा, 200 एम बी के बाद ऑटोमेटिकली हमारे फ़ोन का जो हॉटस्पॉट रहेगा वो ऑफ हो जाएगा। प्लस का आइकन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप लोग लिमिट को बढ़ा भी सकते हैं, कम भी कर सकते हैं, आप लोग को डिपेंड करता है। इसको हम कर देते हैं ओके। और यहाँ पे आप लोग ऊपर में देख सकते हैं एक आइकॉन दिख रहा होगा, उस पर आप लोग क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि हमारे फ़ोन में कितना डिवाइस कनेक्ट है वगैरह वगैरह यहाँ पे देख सकते हैं। और अभी हमारे फ़ोन में कोई भी डिवाइस कनेक्ट नहीं है। और हम करते हैं इसको बैक और यहाँ पे आप लोग इसे ऐसा कर दीजिए, उसका बैक कर दीजिएगा, ऑटोमेटिकली रन करता रहेगा और अपने आप ही यहाँ पे जो है 200 एम बी के बाद ये डाटा मोबाइल हॉटस्पॉट ऑफ कर देगा। ओके फ्रेंड, तो ये काफ़ी अच्छा तरीका है। अगर आप लोग के फ़ोन में डिफ़ॉल्ट सेटिंग नहीं है <laughs> जैसे कि ओप्पो के डिफ़ॉल्ट सेटिंग नहीं है, तो आप क्या ही कर सकते हैं, तो आप लोग एप्लीकेशन का यूज़ कर सकते हैं। एप्लीकेशन का लिंक आप लोग को वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। उम्मीद करते हैं आप लोग को वीडियो पसंद आई होगी। Jai Mata Di.